हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आइए सुने वरूथनी एकादशी महात्म्य कथा। धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे भगवान, वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम वरूथनी एकादशी है। यह सौभाग्य को देने वाली है। इसके व्रत के प्रभाव से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में सुख मिलता है। वरूथनी एकादशी के प्रभाव से ही राजा मानधाता स्वर्ग को गए। इसी प्रकार धुंधुमार आदि भी स्वर्ग को गए थे। वरूथनी एकादशी के व्रत का फल दस सहस्त्र वर्ष तपस्या करने के फल के बराबर है। कुरुक्षेत्र में सूर्य ग्रहण के समय जो एक बार स्वर्ण दान से फल मिलता है, वही फल इसके व्रत से प्राप्त हो जाता है और लोक परलोक दोनों में सुखों की प्राप्ति होती है और अंत में स्वर्ग लोक मिलता है। हे राजन, इस एकादशी का व्रत करने से मनुष्य को इस लोक में सुख और परलोक में मुक्ति की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में कहा गया है कि हाथी का दान घोड़े का दान से भी अधिक उत्तम है और उससे उत्तम तिलों का दान है। तिल से अच्छा स्वर्ण दान है और स्वर्ण से अन्नदान श्रेष्ठ है। संसार में अन्नदान के बराबर कोई भी दान नहीं है। अन्नदान से पितृ, देवता, मनुष्य आदि सभी तृप्त हो जाते हैं। शास्त्रों में कन्यादान को इसके बराबर माना गया है। वरूथनी एकादशी के व्रत से अन्नदान और कन्यादान का फल मिलता है। जो मनुष्य लोभ के वश में होकर कन्या का धन लेते हैं, वे प्रलय के अंत तक नरक में पड़े रहते हैं तथा उनको अगले जन्म में बिलाव का जन्म ग्रहण करना पड़ता है। जो मनुष्य पुण्य एवं यज्ञ सहित कन्या का दान करते हैं, उनके पुण्य को तो चित्रगुप्त भी लिखने में असमर्थ हो जाते हैं। अतः जो मनुष्य इस वरूथनी एकादशी का व्रत करते हैं, उनको कन्यादान का फल प्राप्त होता है। वरूथनी एकादशी का व्रत करने वाले को दशमी के दिन से निम्नलिखित दस वस्तुओं का त्याग कर देना चाहिए। कांसे के बर्तन में भोजन करना, मांस, मसूर की दाल, चना, कोंदो, शाक, मधु, दूसरे का अन्न, दूसरी बार भोजन करना, स्त्री संग या अन्य किसी के साथ मैथुन करना। उस दिन जुआ नहीं खेलना चाहिए, शयन नहीं करना चाहिए। उस दिन पान खाना, दातुन करना, दूसरे की निंदा करना तथा चुगली करना, पापियों के साथ बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। उस दिन क्रोध करना और झूठ बोलना त्याग देना चाहिए।
इस व्रत में नमक, तेल और अन्न भी वर्जित है। हे राजन, जो मनुष्य इस एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करते हैं उन्हें स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। अतः मनुष्यों को पापों से डरना चाहिए और जो मनुष्य यमराज से डरते हैं उनको इस वरूथनी एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करना चाहिए। इस व्रत के महात्म्य को पढ़ने से एक सहस्त्र गोदान का फल प्राप्त होता है। इसका फल गंगा स्नान करने से भी अधिक है। हरे कृष्णा, राधे राधे।